नमस्कार, मैं सुशीला राय डिमरी, Roz ki Rasoi में आपका स्वागत है। दोस्तों, पूरी हर घर में बनाई जाती है, लेकिन कभी-कभी पूरी करारी और फूली फूली नहीं बनती। इसके लिए अगर आप ये कुछ टिप्स फॉलो करें तो पूरियाँ करारी करारी, फूली फूली और बहुत स्वादिष्ट बनेंगी। सबसे पहले पूरी का आटा गूंथते हुए उसमें चुटकी भर नमक और थोड़ा सा तेल मिलाएँ और कम पानी से आटा थोड़ा सा सख्त गूंदें, जो चिकना और लोचदार हो। साथ ही तेल को पहले तेज़ गर्म करना चाहिए, बाद में थोड़ा हल्का करके पूरी सेकनी चाहिए। कई लोग पूरी को दो बार भी फ्राई करते हैं ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए, पर ये आपकी मर्जी है और ये आप पर डिपेंड करता है। लास्ट में एक टिप्स ये है कि पूरी का अच्छा कलर दिखने के लिए पूरी का आटा गूंथते हुए उसमें आधा चम्मच चीनी भी मिला दें, इससे पूरी का कलर बहुत अच्छा दिखाई देगा। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का छोटा सा वीडियो। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching Roz ki Rasoi.